आप जानते ही हैं कि बिहार में इम्स बन गया और काफी लोग देखने जाते हैं हाथ उठाईए अब पूरा उनका नमन करिये हाथ उठाऊ साथ तो इसलिए बहुत खुसी की बात है कि वो आ गये हैं और इसका सब कुछ निर्मान करेंगे आप जानते ही हैं हम तो उनका आज के उपस्तिती के लिए स्वागत करता हूँ उनका विनंदन करता हूँ आदर्ण ये दर्णर बोधी जी का और आज महत्वपूर्ण दिन है दर्भंगा इम्स के निर्मान का सिलान्यास मान्ये प्रधान मंत्री जी द्वारा किया जा रहा है और दर्भंगा में इम्स के निर्मान से बिहार के लोगों को काफी अच्छी चिकित्सा सुवजाओ अपलब्द होगी और एक बार हम आपको बताना चाहते हैं कि 2003 में तत्कालीन आदर्निये प्रधान मंत्री सुरधेव अठल विहारी बाजपेई जी के कारेकाल में पहली बार इम्स का पटना में उन्होंने निर्मान का निर्ने लिया था 2003 में और आप जानते ही हैं कि बिहार में इम्स बन गया और काफी लोग देखने जाते हैं और काफी अच्छे धंग से बहुत अच्छे धंग से बन गया है और उसके बाद दूसरी बार भी जब हमारे आदर निये प्रधान मंत्री अठल बिहारी बाद पेई जी का सासन था इनका शुरू हुआ था तो दो हजार पंदरह में ही यहां तै हो गया कि जैसे एक बना हुआ था एक और बिहार में बनेगा तो उसी समय जो थे उस समय के तदकाल वित मंत्री श्री अरुन जेटली जी और हम तो जा करके उनसे मिले थे और उनसे भी हमने कहा था कि भाई पटना में हो गया है अब निश्चित रूप से यहां पर होना चाहिए दूसरी जगा यह हमने उनको कहा था कि दर्भंगा वाला एरिया जो है इसको होना चाहिए और हम सब लोगों को सुरू से कहते रहे कि भाई जो पहला मेडिकल कॉलेज हस्पिटल पटना का पहला था और दूसरा दर्भंगा का है इसलिए होना चाहिए यह सब कहा लेकिन सरकार ने यह निर्मे ले लिया यहां पर बनेगा हम सब जगा लोगों से अन्रोद करते थे और एक बार तो हम 2019 में ततकालिम केंद्रिय स्वास्तेवं परिवहन कल्यान मंत्री आदर्निये जेपी नड़ा जी पटना आये थे यहां पर बहुत लोग हैं जो सब लोग सामिल थे तो पटना में जब आये थे वो तो उस समय भी उनको हमने 2019 में कहा कि साहब आप जल्दी से आप इसको बनवाईए और अच्छा होगा कि यहां जो दर्भंगा का हो तो दर्भंगा में जो एम्स है तो मेडिकल कॉलेज को एम्स के रूप में उसी को स्विकार कर लिए कहा उन्होंने कहा कि नहीं ठीक है लेकिन बाद में उसके स्विकार में फ़ड़ा सा दिक्कत कई से हो रहा था तो अंत में ये हो गया कि ठीक है को यहां पर बनेगा तो आप जानते ही हैं कि हम लोगों ने कहा कि भाई वहां नहीं बन रहा है तो कोई जगह पर बनना चाहिए क्योंकि वही पर तो दर्भंगा बेडिकल कॉलेट के पास तो ये बनना उचित नहीं होगा लेकिन जब यहां के DM बगरह ने देखा कि कौँ सी जगह है तो आज जो आप यहां पर आए हैं यही जगह DM ने चूना पिछली बार अप पिछली बार हम आ करके वही जब बोले तो देखे तो हमने कहा कि नहीं है बहुत अच्छा है इसके लिए आने का जो रास्ता है इसको और चौड़ी करम किया जाएगा और ये बनेगा इसका थोड़ा विस्तार करके और सब जगह इसको रास्ता के लिए किया जाएगा और ये बन जाएगा तो निश्चित रुप से दर्भंगा का बहुत विस्तार होगा जितना दूर दर देख्टे हुए मान लिया कि होना चाहिए और इसी के लिए इसी स्थल पर जो था आ रहे हैं और आप आ करके इसकी सुरुवात हो जा रहा है तो जितना सब जगह भी होगा तो हम लोगों ने तो यह भी कर दिया कि यहां पर बन रहा है और एक बात आपको और कह देते हैं कि जो दरभंगा मेडिकल कोलेज अस्पताल है उसमें तो चुकी संभव ये नहीं था अलग इसका जगा होना चाहिए था ये बनाया है और इसमें तो आपको बताए कि दरभंगा का विस्तार होगा और ये बहुत अच्छा होगा और पूरे ये प्रधान मंत्री जी ने इसको स्विकार किया है आज आए हैं इसके उद्गाटन के लिए तो ये बड़ी खुसी की बात है और इसके लिए मैं अभिनंदन करता हूं का कि इसको आपने स्विकार कर लिया कर लिया और एक चीज़ा आपको हम और बता देते हैं कि हम लोगो में हम लोगों ने तै कर दिया कि उसका और विस्तार कर देंगे और पचीस सो लोगों के इलाज का इंतजाम करेंगे और वो भी हम लोगों ने कर दिया तो जो देश का हमारे बिहार का दूसरा था पहला पटना और दूसरा वही बना तो पटना वाले अस्पताल का भी विस् किया जा रहा और जब ये बंड करके चला जला जाएगा तो आप समझ लीजिए कि बहुत अच्छा लोगों को फाइदा होगा और इसके लिए बड़ी खुती की बात है दर्भंगा एम्स के लिए तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी तो हर तरह से जो आप समझ लीजिए कि जैसा हमने कहा कि भाई पहले हम बोले आई एम्स जो बन जायेगा यहां इसके बात सामझ जिए कि दर्भंगा सहर का और विस्तार होगा और इतना बढ़िया बनेगा इतना अच्छा होगा कि सत्मुच बहुत खुसी है और इसलिए हम लोगों को सब को यह खुसी है कि आदर्निये स्रधेर प्रधान मंत्री जी आदर्निये नरंदर बोदी जी आज यहां पर पधारे हैं और यह सुरू कर रहे हैं और यह सारी बात बता देंगे तो आप समझ लीजिए कि हम लोग जो सोचते हैं उससे भी ज़्यादा बढ़िया यह बराएंगे यह हमको है कि जब यह खुद आ गये हैं तो आप सब लोग हाथ उठाईए अब पूरा उनका नमन करिये हाथ उठाऊ सब तो इसलिए बहुत खुसी की बात है कि वह आ गये हैं और इसका सब कुछ निर्मान करेंगे तो हम लोग तो पूरे तौर पर इनका स्वागत करते हैं इनका अ कहा देता हूं कि जो भी राज्य सरकार को सहीयोग करना है हम सब लोग पूरे तोर पर सहीयोग करेंगे और यह बहुत अच्छा बनेगा इसलिए आज जो कुछ भी हो रहा बड़ी खुसी की बात है इनी सब्दों के साथ उनका मैं अभिनंदन करते हुए अपनी बात समाप क करते हैं